वेलकम बैक टू मैं यूट्यूब चैनल आज इस लेक्चर में हम फूड अडेटिव का बहुत जादा इंपॉर्टन टॉपिक को कवर करेंगे जिसका नेम है इनमबर इनमबर कोड होता है जो के उस सबस्टांस को दिया जाता है जिसको ऐस फूड अडेटिव फूड में यू सबस्टांस को पास कर लेता है जो कि फूड में यूज किया जाते हैं उनका इनमबर है E100 से लेके E199 तक कलरिंग एजेंट साते हैं अब मैं आपको दिखाती हूँ कि E नमबर कैसे फूड प्रोडाक्ट में हमें दिखता है इनग्रीडियन्ट लिस्ट में अब यह है mixed pickle ठीक है जो कि एक फूड प्रोडाक्ट है आपको पता ही है तो यह इसकी इनग्रीडियन्ट लिस्ट है जिसमें इसकी इनग्रीडियन्ट लिस्ट आप देख सकते हो प्रिजर्वेटिव इसमें डाला गया है जिसका इनग्र है 211 211 किसका इनग्र है sodium benzoite का एन इनग्र 223 यह किसका इनग्र है कौन से प्रिजर्वेटिव का sodium metabisulfite का तो अब हम यही देखेंगे कि कौन कौन से प्रिजर्वेटिव को कितने से लेके कितना उसका इनग्र दिया हुआ है जैसे के यह coloring agents है जो उसका इनग्र है E100 से लेके E199 तक प्रिजर्वेटिव को भी इनग्र दिया हुआ है antioxidants का देख सकते हो physical conditioning agents जो food में use किये जाते हैं flavoring enhancers, sweeteners, nutritive additives and chlorophyll इनके अलग-अलग E-number हैं जो कि food ingredient में use किये जाते हैं तो E-number को याद रखके आप देख सकते हो कि कौन सा ingredient आपके किसी भी food product में डाला गया है और कितना amount उसका डाला गया है ठीक है तो अभी हम इस lecture में यही E-numbers देखेंगे कौन से food additive को कितना E-number दिया हुआ है कोचिनील जो कि as a coloring agent यूज होता है जो कि एक insect से बनता है इसका E-number है 120 synthetic and artificial colors जिसमें टाटरा जीन है जो कि यो की provide करता है yellow color उसका E-number है 120 इसको cold tar से बनाया गया है and soft drink में इसका यूज होता है tartra gin जो कि एक yellow होता है एक red होता है एक green होता है जो कि जो red है उसका E-number है 128 tartra gin जो green color provide करता है उसका E-number है 142 ठीक है ये ember nut है जो कि purple red होता है as a color use होता है इसको use किया जाता है pastries में cakes में black flavor देने के लिए ice creams में इसका E-number है 123 and इसको fresh meat में fish में poultry fruits में they are prohibited preservatives जैसे के sulfur dioxide का E-number है 122 ठीक है जैसे के मैंने आपको बताया था preservative E-211 किसका नंबर है preservative का sodium benzoide का ठीक है ऐसे ही आपको ये याद करने है सारी के सारी and ये ये जो sulfur dioxide है ये यूज होता है sausages में fruits juices में and dry fruits में ठीक है vegetable oil में use किया जाता है arancidity को prevent करने के लिए BHA जो कि artificial antioxidant है उसका E-number है 320 and BHA 321 ठीक है and ये दोनों chemical originated है conditioning agents का E-number है E-400 से लेके E-499 ठीक है इसको इसमें emulsifier property भी होती है lecithin जो कि मियोनीज में यूज होता है ठीक है alginate का E-number बताया हुआ है जो कि ice cream में यूज होता है guar gum जिसका E-number है 4-12 ठीक है इसको confectionery में ये यूज होता है guar plant से इसको extract किया जाता है as a stabilizer or as a thickener or emulsifier agent इसको use किया जाता है food में next is a pectin जिसका E-number है 4-0 and इसको artificially extract किया जाता है and jam jelly में इसको use किया जाता है flavor enhancers का E-number अलग दिया है तो जितने भी food additive होते है उनका अब हमने E-number देखा कि कि food additive को कितना E-number दिया हुआ है जैसे के ये सारे आगे हमारे preservatives, coloring agents, antioxidants flavor enhancers तो इनको आगे detail में पढ़ने के लिए आपको एक-एक अलग-अलग से E-number को याद करना होगा कि इसको कितना दिया है इसको इसका E-number कितना है जैसे के 2-2-3 sodium metabisulfide का होता है 260 acetic acid का होता है जो कि as a acidity regulator यूज होते है 330 E-number है जो वो citric acid का होता है जो कि as a acidity regulator यूज होता है तो इस lecture में इतना ही अगले lecture में मिलते हैं न्यू टॉपिक के साथ तो तो यूज होता है